23 जनवरी 1860 के दिन अमेरिका में एक आदमी का जन्म हुआ था जिसका नाम था wallace D Wattles. बचपन में उन्होंने अपनी लाइफ में काफी स्ट्रगल किया। माना जाता है कि उन्होंने अपने आप को सेल्फ एजुकेट करा है। वो बहुत सारी बुक्स पढ़ते थे। 1910 में उन्होंने एक बुक लिखी, the science of getting rich. उनका मानना था कि जिस तरह से फिजिक्स के लॉज होते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं तो करंट पैदा हो रहा है, उसी तरह से कुछ लॉज ऐसे हैं जिनको अगर आप फॉलो करो तो हर कोई अमीर बन सकता है। उन्होंने अपनी बुक में बताया है कि ये बुक उन हिंदी फिलोसफी बुक पे आधारित है जो मानती है वन is all, यानी कि इस ब्रह्मांड ने ही हम सबको बनाया है। इस बुक से एक थॉट मूवमेंट पैदा हुई जिसकी वजह से बहुत सारे ऑथर्स इन्फ्लुएंस हुए और रोंडा बर्न ने the secret book इसी से इन्फ्लुएंस होकर लिखी है। अपनी जिंदगी में उन्होंने बहुत ज्यादा नाम नहीं कमाया, पर 20th century में जब लोगों को सेल्फ डेवलपमेंट में इंटरेस्ट आया तो उससे वो काफी फेमस हो गए, क्योंकि उनकी बुक का यूज करके बहुत लोग अमीर बने हैं। तो चलिए जानते हैं उन 17 पॉइंट्स को। पहला पॉइंट है the right to be rich. आजकल के जमाने में हर कोई अपनी जिंदगी एक बेस्ट तरीके से जीना चाहता है और उस बेस्ट तरीके से जीने के लिए उसे पैसे चाहिए। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि अरे कोई बात नहीं, अगर गरीब है तो क्या हुआ, अमीरी तो इंसान को बुरा इंसान बना देती है। पर सच्चाई तो यही है कि एक सक्सेसफुल और कंप्लीट लाइफ के लिए हमें अमीर होना जरूरी है। कोई भी इंसान अगर अपना बेहतर वर्जन बनना चाहता है तो उसके लिए उसे अपनी बॉडी, माइंड और स्पिरिट को डेवलप करना पड़ता है, पर उसके लिए उसे जो टूल चाहिए वो पैसे से ही आते हैं। लाइफ तो बनी ही बढ़ने के लिए है। जैसे प्लांट्स सूरज से एनर्जी लेते हैं और उसी की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। नेचर चाहता है कि हम समय के साथ स्मार्ट बने, स्ट्रांग बने। ये वीडियो उनके लिए नहीं है जो थोड़े बहुत पैसे कमाना चाहते हैं। ये वीडियो उनके लिए है जो बहुत सारे पैसे कमाना चाहते हैं। ज्यादा चाहना कोई गलत बात नहीं है जब तक उससे किसी को नुकसान ना हो। इंसान के अंदर तीन चीजें होती हैं जो मिलके काम करती हैं, उसकी बॉडी, उसका माइंड और उसकी सोल। अगर इसमें से एक भी खुश नहीं होता तो इंसान भी खुश नहीं रहता। उसको इन तीनों का ख्याल रखना पड़ता है। अपनी बॉडी का ख्याल रखने के लिए उसे अच्छा खाना चाहिए, अच्छे कपड़े चाहिए, एक सेफ घर चाहिए और हर इंसान चाहता है कि वो रेस्ट करे, खेले कूदे और अपनी जिंदगी एंजॉय करे। अपने माइंड का ख्याल रखने के लिए उसे सीखते रहना चाहिए। अपना सीखने के लिए एक टाइम बनाना चाहिए कि रोज मैं इतने टाइम सीखूंगा। नई नई जगह घूमना चाहिए, बुक्स पढ़नी चाहिए और Dragons’ Perception की वीडियोस देखनी चाहिए। जिस तरह से कुछ दोस्त आपका दिन बेहतर बना देते हैं, उसी तरह से कुछ चीजें होती हैं जो आपके मन को खुश रखती हैं और उसको बेहतर बनाती हैं। अपनी सोल का ख्याल रखने के लिए उसे प्यार चाहिए।
जो कि एक राइट एनवायरनमेंट में ग्रो होता है, और ज़्यादातर राइट एनवायरनमेंट को क्रिएट करने में पैसा मदद करता है। खुशी कभी भी सिर्फ मटेरियलिस्टिक चीज़ों से नहीं आती, खुशी आती है शेयरिंग से, गिविंग से। जैसे हमें कभी वार्म हग मिलता है, अपनेपन की फीलिंग आती है, तो हमें उससे खुशी मिलती है। जब आप अमीर होते हो तो आप ज़्यादा चीज़ें शेयर कर सकते हो, अपनी फैमिली का ख्याल रख सकते हो और इस दुनिया को एक बेहतर दुनिया बना सकते हो। तो अगर आप अमीर बनना चाहते हो तो ये कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि उससे आप अपना ख्याल रख सकते हो, जिनको आप प्यार करते हो उनका ख्याल रख सकते हो और इस दुनिया को एक बेहतर दुनिया बना सकते हो। सेकंड पॉइंट है, there is a science of getting rich. जैसे हम मैथ्स में कुछ स्टेप्स फॉलो करके एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं, उसी तरह से अगर हम कुछ स्टेप्स को फॉलो करें तो हम अमीर भी बन सकते हैं। जैसे एक कहावत है, जो बोओगे वही पाओगे, जैसा आप बीज डालोगे वैसा ही पौधा उगेगा। उसी तरह से जिस तरह से आप काम करोगे वही डिसाइड करता है कि आप अमीर बनोगे या नहीं बनोगे। आपने कई बार देखा होगा कि दो लोग सेम बिजनेस कर रहे होते हैं, फिर भी एक उसमें से अमीर होता है और दूसरा गरीब होता है। उसमें यह मैटर नहीं करता कि कौन स्मार्ट है कौन टैलेंटेड है, उसमें यह मैटर करता है कि वो किस तरह से चीजें कर रहे हैं। अमीर बनने का मतलब ये नहीं है कि आप बहुत कंजूसी से रहें। कई बार वो लोग भी अमीर होते हैं जो खुले दिल से पैसे उड़ा रहे होते हैं, अगर वो कुछ चीजें एक सर्टेन वे में करते हैं तो। अब भाई आपको लग रहा होगा ये प्रोसेस तो बड़ी मुश्किल होती होगी, पर ऐसा नहीं है। ये कोई भी समझ सकता है कि अमीर बनने की प्रोसेस क्या है, और उसके लिए ये मैटर नहीं करता कि आप कहाँ रहते हैं, आपके पास जॉब है कि नहीं है, या आपके पास पैसे है कि नहीं है। आपके पास इनमें से कुछ भी नहीं है तब भी आप ये कर सकते हैं। अगर आपके गांव में से, आपके शहर में से कोई भी अमीर है तो आप भी अमीर बन सकते हैं। इसे इस तरह से देखा जा सकता है जैसे सीढ़ियां हैं, तो आप स्टेप बाय स्टेप अगर उन सीढ़ियों पर चढ़ोगे तो आप एक ना एक टाइम पे टॉप पे आ जाओगे, आप अमीर बन जाओगे। और उसमें यह मैटर नहीं करता कि आप सीढ़ियों में कहाँ पे हैं, आप कहीं पे भी अगर चढ़ना शुरू करोगे लगातार तो एक टाइम ऐसा आएगा जब आप अमीर बन जाओगे। ये कुछ रूल्स ऐसे हैं जिससे कोई भी अपने सपनों को सच्चाई में बदल सकता है। उसके लिए सिर्फ उसे इतना चाहिए कि वो इन रूल्स को सीख ले। The science of getting rich. Third point है, is opportunity monopolised. बहुत लोग सोचते हैं कि वो गरीब इसलिए हैं क्योंकि बाकी लोगों ने पैसा ले लिया और उसे छुपा दिया और अब उनके पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है। पर ऐसा नहीं है, दुनिया में अपॉर्चुनिटीज भरी पड़ी हैं सबके लिए। हो सकता है कोई रास्ता किसी टाइम पे आपके लिए बंद हो, तो उस टाइम पे आपको दूसरा रास्ता ढूंढना है जो आपको अपने लक्ष्य तक पहुंचा दे। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज पानी की तरह बह के आ रही होती हैं, अगर आप उसे नहीं पकड़ोगे तो दूसरे के पास जाएंगी और दूसरा पकड़ लेगा। जैसे इस टाइम पे नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, अगर आप इसमें इस टाइम पे अपॉर्चुनिटी ढूंढ के कुछ कर लेते हैं तो आपका बहुत ज़्यादा चांस है कि आप सक्सेसफुल हो जाएंगे।
जो भी एम्प्लॉयज होते हैं, वो जो काम कर रहे होते हैं, उनको कोई ज़बरदस्ती नहीं कर रहा होता, उनको कोई बांध के नहीं रखा गया होता वहाँ पे, वो अपनी मर्जी से कर रहे होते हैं। वो चाहे तो एक ग्रुप बना के अपना एक बिजनेस शुरू कर सकते हैं या फिर अकेले कुछ साइड बाय साइड कर सकते हैं। अगर वो एक सही रास्ता अपनाएंगे तो वो अपने भविष्य का कंट्रोल अपने हाथ में ले सकते हैं। तो याद रखो कि कोई भी गरीब इसलिए नहीं है कि अपॉर्चुनिटी की कमी है या रिसोर्सेज की कमी है, ये सब तो दुनिया में भरे पड़े हैं। आपको एक सही प्रोसेस में इन्हें यूज करना है जिससे आप भी अमीर बन सकते हैं। सब कुछ एक फॉर्मलेस सब्सटेंस से बना हुआ है। जैसे एक पौधा मिट्टी में पैदा होके बड़ा होता है और जब उसे काट के वहां पे डाल दिया जाए तो वो उसी मिट्टी में मिल जाता है, पर वो जब मिलता है तो वो उस मिट्टी को और उपजाऊ बनाता है ताकि वहां पे और पौधे आ सकें। तो ये नेचर है, ये चाहता है कि हम डे बाय डे डेवलप हों। तो आप कभी भी ये मत सोचिए कि आप गरीब इसलिए हैं क्योंकि इस संसार में अपॉर्चुनिटी की या रिसोर्सेज की कमी है। आपको सिर्फ एक प्रोसेस को फॉलो करना है और आप इतने अमीर बन जाएंगे जितना आपने कभी सोचा भी नहीं था। फोर्थ पॉइंट है the first principle in the science of getting rich. इंसान के पास एक ऐसी शक्ति है जो कि सपनों को सच्चाई में बदल देती है, वो है पावर ऑफ थॉट, उसकी सोचने की क्षमता। इसकी वजह से उसने पत्थरों से घर बनाने शुरू कर दिए और पहाड़ों पे भी खेती करनी शुरू कर दी। वॉलेस कहते हैं कि हमारे आसपास एक फॉर्मलेस सब्सटेंस है जो कि हमारे थॉट्स से फॉर्म ले लेता है। जब भी इंसान कुछ बनाना चाहता है, जैसे कोई घर या फिर एयरप्लेन, तो सबसे पहले चीज वो दिमाग में बनती है। उसके बाद वो थॉट हमारे हाथों को गाइड करते हैं जिससे हम वो चीज बना सके, फॉर्मलेस सब्सटेंस को एक फॉर्म दे सके। अगर आप इस फॉर्मलेस सब्सटेंस से बात करना सीख जाएंगे अपनी सोच से, तो आप सपनों को सच्चाई में बदल सकते हैं। जैसे एक पेंटर जो अच्छी पेंटिंग बनाता है, वो पेंटिंग पहले उसके दिमाग में बनती है। बहुत लोग सोचते हैं कि अरे ये सब बेकार की बात है, पर अगर एक इंसान ये कर रहा हो उसके लिए सही हो तो हो सकता है कि ये काम करे या ना करे, पर अगर हर इंसान इसको करके सक्सेसफुल हो रहा है तो इसका मतलब है कि ये सिर्फ एक थ्योरी नहीं है, ये सच्चाई है। वॉलेस कहते हैं कि ये पावर ऑफ थॉट को अनलॉक करने के लिए आपको तीन चीजों पर भरोसा रखना होगा। पहला, ये सारा यूनिवर्स एक फॉर्मलेस सब्सटेंस से बना है। दूसरा, जब भी आप कुछ सोचते हैं तो ये फॉर्मलेस सब्सटेंस उस सोच को सच्चाई में बदल देता है। तीसरा, आप कुछ भी सोच के इस फॉर्मलेस सब्सटेंस से चीजें सच्चाई में ला सकते हैं। वॉलेस कहते हैं कि सुनने में हो सकता है ये बहुत अटपटा लगे, पर अगर आप इस पर विश्वास करेंगे तो आप भी सक्सेसफुल हो जाएंगे।
Wallace की इस बात को हम think and grow rich में भी देख सकते हैं, जहां नेपोलियन हिल ने बोला है कि अगर आप किसी चीज पे पूरा विश्वास करते हैं कि ये चीज मैं अचीव कर सकता हूं, तो आपका सबकॉन्शियस माइंड उस काम को करने के आपको वेज दिखाता है। फिफ्थ पॉइंट है इंक्रीजिंग लाइफ। ये यूनिवर्स एक खेत की तरह है। जैसे एक खेत में जो हम बीज डालते हैं उसी का पौधा बड़ा होता है, उसी तरह से इस यूनिवर्स में हम जैसे थॉट्स भेजते हैं वैसे ही रिजल्ट्स हमें मिलते हैं। यूनिवर्स हमारा दुश्मन नहीं है, यूनिवर्स हमारा दोस्त है। नेचर चाहता है कि हम सक्सेसफुल बने, हमारे ड्रीम्स, हमारे एम्बिशंस पूरे हों, पर उसके लिए हमारे को यूनिवर्स के साथ हारमोनी में रहना होगा। यूनिवर्स चाहता है कि हम क्रिएट करें चीजें, हम कंपीट ना करें, क्योंकि दुनिया में किसी चीज की कमी नहीं है। हमें किसी और को नीचे गिरा के ऊपर जाने की जरूरत नहीं है, हमें सबको ऊपर उठाने की जरूरत है। जो बिलीफ आपको पीछे रखते हैं, आगे नहीं बढ़ने देते, उन बिलीफ को सेक्रीफाइस करना जरूरी है। सिक्स्थ पॉइंट है how riches come to you. मानो आपको एक आर्टिस्ट की पेंटिंग पसंद आई और आप उसे खरीदना चाहते हो, पर आपके पास पैसे नहीं है। तो आपने उससे बोला मेरे पास पैसे तो नहीं है, पर मेरे पास 5000 की ये चीज़ है जिससे मैं ये पेंटिंग लेने के लिए तैयार हूँ। पर वो 5000 की चीज़ आर्टिस्ट के किसी काम की नहीं है। तो अगर ये डील हो गई तो वो उस आर्टिस्ट के साथ फेयर नहीं हुआ। पर वहीं अगर आपके पास कोई चीज़ ऐसी थी जो 500 रुपए की थी पर वो उस आर्टिस्ट के भी काम की थी, तो ये डील एकदम फेयर हुई है। ये विन विन सिचुएशन है जिसमें दोनों को फायदा हुआ है। इसी तरह से जब आपको बिजनेस करना होता है तो आपको दूसरों को हराने के बारे में नहीं सोचना चाहिए, आपको वैल्यू क्रिएट करने के लिए सोचना चाहिए। कंपटीशन से ऊपर उठ के अगर आप बहुत ही कमाल की चीजें करोगे तो आप एक बहुत ही बढ़िया बिजनेस बनाओगे जहां पे सब ग्रो करेंगे। और अगर आपके एम्प्लॉय वहां पे आके अपने आप को फील करते हैं कि वो डे बाय डे कुछ सीख रहे हैं, दुनिया में बेहतर बन रहे हैं, तो ये एक विन विन सिचुएशन है, क्योंकि वो उनको भी फायदा हो रहा है और आपके बिजनेस को भी फायदा हो रहा है। जब आप कुछ चाहते हैं तो उससे ये मत सोचिए कि वो हवा में चीज अपने आप प्रकट हो जाएगी, पर हाँ, वो आपके दिमाग में चीज आ जाएगी तो आपका थॉट प्रोसेस उस चीज को पाने के लिए एक प्लान बनाना शुरू कर देगा। जो भी चीज आप चाहते हैं वो पूरा यूनिवर्स आपको देने के लिए तैयार रहता है। आपको कंपटीशन से डरना नहीं है। दुनिया में सबके लिए भरपूर चीजें हैं। जब आप इस चीज पे विश्वास करोगे तो आपको वो चीजें मिलनी शुरू हो जाएंगी जो आप चाहते हैं। सेवंथ पॉइंट है ग्रेटिट्यूड। बहुत सारे लोग बहुत अच्छी जिंदगी जी रहे होते हैं पर वो एक चीज मिस कर देते हैं, ग्रेटिट्यूड। मानो आपके दोस्त ने आपको गिफ्ट दिया तो क्या आप उसे thank you नहीं बोलते? उसी तरह से जब यूनिवर्स आपको कुछ देता है तो आपको उसके लिए उसे thank you बोलना चाहिए, उसके लिए आपको ग्रेटिट्यूड फील होना चाहिए। जब आप थैंकफुल होते हो तो आपका फेथ और स्ट्रांग होता है, और जब आपका फेथ और स्ट्रांग होता है तो आपको वो चीज और मिलती है, आपके सपने सच्चाई में बदलने लग जाते हैं। एट्थ पॉइंट है thinking in the certain way.
मानो एक शिप का कैप्टन है, उसे अपनी डेस्टिनेशन पे जाना है, तो वो क्या करेगा? वो जो कंपास है उसके हिसाब से उस शिप को उस तरफ ले जाएगा। उसका माइंड फिक्स है कि उसे एक डेस्टिनेशन पे जाना है और वो उसी हिसाब से उस शिप की डायरेक्शन रखेगा। इसी तरह से जब आप कुछ चाहते हैं तो वो आपकी इतनी स्ट्रॉन्ग डिजायर होनी चाहिए कि आप उसको महसूस कर सके जैसे वो ऑलरेडी आपको मिल चुकी है। आपका दिमाग हमेशा उस सपने को पूरा करने में लगना चाहिए, तो उसके लिए आपको उसके हिसाब से काम करना पड़ेगा। ये सिर्फ विशफुल थिंकिंग से नहीं होगा। जिस तरह से अगर आपको पता है जमीन के नीचे सोना दबा हुआ है तो उस सोने को निकालने के लिए आपको जमीन को खोदना पड़ेगा। उसी तरह से अपने सपने को अचीव करने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। नाइन्थ पॉइंट है how to use the will. अगर किसी इंसान को कुछ अचीव करना है तो वो सबको कंट्रोल नहीं कर सकता। उसे यह पता होना चाहिए कि वो सबके दिमाग पे काबू नहीं कर सकता। लोगों के दिमाग को कंट्रोल करना उतना ही गलत है जैसे आप किसी से फिजिकल फोर्स से काम करवा रहे हो। ये वैसा ही होगा जैसे आप सूरज को बोले कि तू एक जगह से दूसरी जगह चला जा, या फिर हवा को बोले तू अपना बहाव बदल ले। इंसान को यह समझना चाहिए कि उसे सबको कंट्रोल नहीं करना है, उसे अपने ऊपर फोकस करना है, अपना एक क्लियर गोल बनाना है, एक मेंटल इमेज बनानी है जिस चीज को वो अचीव करना चाहता है। जिस तरह से एक कैप्टन अपने कंपास से अपनी डेस्टिनेशन को देखता है और उसी तरफ शिप को ले जाता है, उसी तरह से इंसान को अपने गोल को सेट करके उस तरफ एक्शन लेने चाहिए। उसे दूसरों को मैनिपुलेट नहीं करना है, उसे खुद को गाइड करना है। यूनिवर्स में जैसे हम सीड देते हैं वैसा ही वो प्लांट देता है, पर डाउट एक वीड की तरह है जो आपकी ग्रोथ को रोकता है। डाउट और नेगेटिव थॉट्स से आपको दूर रहना है क्योंकि ये आपकी प्रोग्रेस में बहुत बड़ी अड़चन है। 10th point है further use of the will. मानो आप कोई गाड़ी चला रहे हो तो आप क्या रियर व्यू से बार बार पीछे देखोगे? अगर आप ऐसा करते हो तो या तो आपकी गाड़ी धीरे चलेगी और या तो उसमें एक्सीडेंट होने का खतरा है। इसी तरह से हमें अपने जीवन में पास्ट पे बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि उसकी वजह से हमारी फ्यूचर की प्रोग्रेस रुक सकती है। अगर कोई इंसान मुसीबत में है तो हमें उसकी मदद करनी चाहिए। जैसे अगर आपके पास अंधेरे में टॉर्च है तो आपको उस टॉर्च की लाइट से सबको गाइड करना चाहिए। जब आप अमीर बनते हैं तो सिर्फ आप सक्सेसफुल नहीं होते, आपको देख के बहुत सारे लोग इंस्पायर होते हैं जिनके पास एक होप आती है जिससे वो भी सक्सेसफुल हो सकते हैं। तो अमीर बनना एक सेल्फिश चीज नहीं है, इससे ये दुनिया बेहतर बनती है। 11th point है acting in the certain way. सिर्फ सोचने से wealth नहीं बनती, वो एक्शन के साथ जुड़ी होनी चाहिए। जैसे अगर आपको सोना चाहिए तो आपको उसे ढूंढने की मेहनत करनी पड़ेगी, उसके लिए माइनिंग करनी पड़ेगी, उसको रिफाइन करना पड़ेगा, उसको एक शेप देनी पड़ेगी। आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आएंगी, पर आपको उसको रिसीव करने के लिए प्रिपेयर रहना है।
वॉलेस ने अपने सपनों को सच्चाई में बदलने के लिए ये 3 स्टेप बताए हैं। पहला, उसकी एक क्लियर मेंटल इमेज अपने दिमाग में डालो जो चीज़ आपको चाहिए। दूसरा, अपना पर्पस और फेथ मेंटेन करो। और तीसरा, आप इस चीज़ पे पूरा विश्वास रखो कि वो चीज़ आपको मिलेगी। आपको जो भी चीज़ चाहिए उसके लिए आप परफेक्ट टाइम परफेक्ट प्लेस का इंतजार मत करो, आप एक्शन लो। आपके एक्शन अपने आप वो परफेक्ट प्लेस परफेक्ट टाइम बना देंगे। अगर आप किसी ऐसी जॉब में हैं जो आपको पसंद नहीं है तो आप ऐसा काम करना शुरू करो जिससे आप जो चाहते हैं वो काम भविष्य में पूरा हो, क्योंकि आप जो काम वर्तमान में कर रहे हैं उसी की वजह से आपको भविष्य में वो चीज़ मिल सकती है। 12th point है एफिशिएंट एक्शन। इस दुनिया में सबको उनकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है। अगर कोई भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी सही से नहीं निभाएगा तो चीज़ें स्मूथली नहीं चलेंगी। जैसे अगर एक गाड़ी में एक टायर पंचर है तो गाड़ी सही से नहीं चलेगी। ये प्रिंसिपल आपकी लाइफ में भी अप्लाई होता है। अमीर बनने के लिए आपको अपनी कंफर्ट जोन के बाहर जाना पड़ेगा, हमेशा अपना बेस्ट करना पड़ेगा। हर दिन को एक इस तरह से सोचो कि आप अपनी नींव में एक ईंट रख रहे हो। अगर आप लगातार उस ईंट को रखते रहोगे तो आप एक बहुत ही मजबूत नींव बनाओगे जिससे आप वो चीज़ अचीव कर पाओगे जो आप चाहते हो। पर अगर आप बीच बीच में स्किप कर दोगे बहुत ज़्यादा तो आप वहां पे गैप छोड़ रहे हो, जिससे एक वीक फाउंडेशन बनेगी। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि efficiency matters more than quantity. सिर्फ बहुत सारी चीज़ें नहीं करनी है, आपको चीज़ों को अच्छी तरीके से करना है। Quality over quantity is the key to success. आपको अपनी सोच को और अपने एक्शन को अलग अलग नहीं रखना है, उनको एक ही दिशा में रखना है। 13th point है getting into the right business. जरूरी नहीं कि आपका बिजनेस उसी में हो जिसमें आप बहुत अच्छे हैं। अगर आप किसी और चीज़ में बिजनेस करना चाहते हैं तो उसमें मेहनत जरूर लगेगी, पर उसमें भी सफल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि जब आप वो चीज़ अचीव करने जाओगे तो आपको अपने बहुत सारे हिडन टैलेंट मिलेंगे जो आपको भी नहीं पता था कि आपके अंदर हैं। अगर आप अपने प्रेजेंट से खुश नहीं हैं तो ये ऐसा हो गया जैसे आपने ऐसे शूज़ पहने हैं जो आपको फिट नहीं है और वो आपको अनकंफर्टेबल फील कराते रहते हैं। तो उस अनकंफर्टेबल सिचुएशन से अच्छा है कि आप अपने साइज के जूते खरीदें या फिर उन जूतों को उतार दें। जब भी आपको लगे कि आप बहुत ज़्यादा थक गए हैं तो रुकने में और सांस लेने में कोई बुराई नहीं है। ये कोई ऐसी रेस नहीं है जिसमें आपको भागते रहना है। बीच में रुक के आप अपने आप को टाइम दे सकते हैं। आपको अपने गोल पे फोकस रखना है और यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड देना है कि आप ये सब कुछ कर पा रहे हैं। इससे आप वो चीजें और बेहतर तरीके से करेंगे। 14th point है the impression of increase.
अगर आप अपनी ज़िंदगी में पाथ बदलना चाहते हैं तो उसके लिए आप रोज़ कुछ ना कुछ कीजिए। आपका हर एक्शन ये बताना चाहिए कि आप ग्रो कर रहे हैं, आप आगे बढ़ रहे हैं उस पाथ की तरफ जहां आप जाना चाहते हैं। आप किसी से भी मिले, चाहे वो फ्रेंड हो, कलीग हो या घर वाले हों, उन सबको पता चलना चाहिए कि आप प्रोग्रेस कर रहे हैं। पर आपको ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि आपकी सक्सेस किसी को नीचे गिरा के नहीं आनी चाहिए। आपकी सक्सेस सबको ऊपर उठा के आनी चाहिए, जिससे सबको बेनिफिट होना चाहिए। 15th point है the advancing man. आप चाहे किसी भी प्रोफेशन में हो, चाहे टीचर हो, डॉक्टर हो, लॉयर हो, पर अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो आपको इस सिंपल फॉर्मूले को अपनाना है। एक पर्पस के साथ काम करना है, एक Abundance Mindset रखना है और चीज़ों के लिए ग्रेटिट्यूड फील करना है। 16th point है some cautions and concluding observations. ये सच्चाई है कि इस सिस्टम की वजह से बहुत सारे लोग गरीब हैं, पर यह भी सच्चाई है कि बहुत सारे लोग इसलिए गरीब हैं क्योंकि वो इन तरीकों से नहीं सोचते और इन तरीकों से एक्ट नहीं करते। अगर लोग इस science of getting rich को फॉलो करेंगे तो उन्हें कोई सरकार, कोई सिस्टम अमीर बनने से नहीं रोक सकता। 17th point है summary of the science of getting rich. ये यूनिवर्स एक फॉर्मलेस सब्सटेंस से भरा हुआ है। आपका थॉट उस सब्सटेंस से कुछ भी चीज रियलिटी में ला सकता है। उसके लिए आपको क्रिएटिव माइंड चाहिए, आपको कॉम्पिटिटिव माइंड नहीं चाहिए, क्योंकि दुनिया में रिसोर्सेज की कमी नहीं है, सबके लिए भरपूर चीजें हैं। आपको जो भी चीज चाहिए उसके लिए आपकी क्लियर और डेफिनेट मेंटल इमेज होनी चाहिए, आपको उसको अचीव करने का फेथ होना चाहिए और आपको यूनिवर्स के लिए ग्रेटिट्यूड होना चाहिए। तो जो भी इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेगा उसको अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता।